Welcome back everyone. तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसे मैच के बारे में जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के लिए। हालांकि मैच में हम वीडियो में देखेंगे कि पाकिस्तान वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच होने वाले मैच की प्रेडिक्शन कि जो ये मैच खेला जाएगा ये मैच होगा चेन्नई के अंदर, ठीक है। और चेन्नई का विकेट आपको पता ही है, एक ऐसा विकेट है जहां कोई नहीं बता सकता है कि होने वाला क्या है। आखिरी मैच में भी यही हुआ था, लोग सोच रहे थे कि स्पिनर्स को बहुत हेल्प होगी, बहुत हेल्प होगी, लेकिन हुआ क्या, कुछ भी नहीं मिला और बैट्समैन ने बहुत अच्छी बैटिंग की। तो एक तो सबसे पहला पॉइंट ये कि इन्वेस्टमेंट करने से पहले अगर आप इस मैच में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो ना, तो पहले वीडियो को देख लेना क्या इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, अगर करना चाहिए तो हाई करें या कम करें, और कौन से कॉन्टेस्ट खेले, 2 मेंबर, 3 मेंबर, 4 मेंबर या मिनी जीएल या ग्रैंड लीग, सारी चीज़ें वीडियो में बताऊंगा। रिक्वेस्ट आपसे यही है कि पूरा वीडियो ध्यान से देखना, क्योंकि अगर आप ये वीडियो ध्यान से नहीं देखोगे आपके हारने के चांसेस 100 में से 100% है, कंफर्म है ये। तो ध्यान से पूरा वीडियो देखना, चीज़ें समझना, और उसके बाद आप लोग ऐसी टीम बनाओगे कि आपको भी यकीन नहीं होगा कि ये मैंने ही टीम बनाई है। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले गाइस, जो बंदे ऐसे हैं जो वीडियो को देख रहे हैं तो उनके लिए 10,000 का गिव अवे, लेकिन इस बार गिव अवे अलग है। कैसा गिव अवे पता है, बताऊंगा आगे, बस इतना ध्यान रखना ये गिव अवे उनके लिए जो चैनल के सब्सक्राइबर्स है। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो जिन्होंने नहीं किया है, वीडियो को भी लाइक कर दो। कल आपने टारगेट कंप्लीट नहीं करवाया तो टारगेट नहीं कंप्लीट करवाया तो मैच भी अनएक्सपेक्टेड हुआ। मुझे उम्मीद थी कि आप लोग करवा दोगे, लेकिन आपने करवाया नहीं। मुझे उम्मीद थी कि इंग्लैंड जीतेगी तो इंग्लैंड भी नहीं जीती। तो अगर आप मेरी उम्मीद पे रहोगे तो आपकी भी उम्मीद पूरी होगी और आप भी अच्छे खासे अमाउंट को विन करोगे। हालांकि कल से कोई मतलब था नहीं, कल इंग्लैंड का मैच हमारा काफ़ी गंदा गया। इंग्लैंड की विनिंग के बेस पे टीम बनाई थी, इंग्लैंड हारी, हम भी हारे, और उसमें कोई डाउट नहीं है। अगर मैं हारता हूँ तो मैं तब भी मैं आपको बोलता हूँ और मैं जीतता हूँ तब भी आपको बोलता हूँ। और ये वो लोग ज़रूर जानते होंगे जो रेगुलर वीडियोस को देखते हैं, जो सही तरीके से फॉलो करते हैं। तो 10,000 का गिव अवे जरूर है, लेकिन इस बार थोड़ा डिफरेंट गिव अवे। कैसा गिव अवे आगे देखेंगे, ठीक है। हाँ, गिव अवे उनके लिए जो चैनल के सब्सक्राइबर है, अगर आपने नहीं किया है तो जरूर कर देना और वीडियो को भी लाइक कर देना। चलिए, उससे भी इंपॉर्टेंट पॉइंट, गिव अवे पता नहीं कौन विन करेगा कौन नहीं, लेकिन हाँ ये गिव अवे इस बार ऐसा है ना कि जहां आप लोग के चांसेस काफ़ी हाई है अगर आप सही टीम बना लेते हो तो, क्योंकि ये ऐसा 10,000 का गिव अवे जो टीम के बेस पे होगा, जिसकी बेस्ट टीम उसके 10,000 सिंपली। तो हाँ, मेन पॉइंट है कि वीडियो तो मैं अभी जैसे ये वीडियो आप देख रहे हो इसमें तो सारी चीज़ें मिलेगी, लेकिन मैच की फाइनल टीम कहाँ आएगी? फाइनल टीम आएगी टेलीग्राम पे, और मैं ट्राई करूंगा क्योंकि ये चेन्नई के अंदर मैच है और मैच काफ़ी रिस्की भी है, तो ग्रैंड लीग के भी कॉम्बिनेशंस आपको दूँ, ठीक है।
और भाई ये मैच पाकिस्तान के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि शायद वर्ल्ड कप में भी अगर ये फाइनल में भी चले जाएंगे ना, तब भी इनको इस तरीके की मतलब दिक्कत नहीं होगी। अगर ये मैच ये जीत जाते हैं ना, तब भी ऐसा नहीं है कि ये क्वालिफाई कर जाएंगे। ये ऐसा मैच है पाकिस्तान के लिए कि अगर ये मैच हार गए ना तो कंफर्म हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट ये बाहर है। अगर ये मैच जीत जाते हैं तो फिर ये प्रे करेंगे ऑस्ट्रेलिया हारे, बस ऑस्ट्रेलिया के हारते ही फिर ये अंदर आ सकते हैं। लेकिन ऐसी पॉसिबिलिटी अब ऑस्ट्रेलिया के पास काफ़ी कम है। तो एक्सपेक्टेड तो यही है पाकिस्तान बाहर है, बट स्टिल अभी सांस अटकी हुई है, ख़त्म नहीं हुई है। तो मैच में रोमांच आपको देखने को मिलेगा। मतलब मैं थ्रिलर मैच की उम्मीद करूंगा इस मैच में, क्योंकि साउथ अफ्रीका ऑलरेडी ऐसी कंडीशन पे है कि वो तो एक्सपेरिमेंट करना चाहेंगे अब तो, क्योंकि वो तो पहले ही क्वालिफाई हो चुकी है। India, New Zealand, south Africa आपको पता ही होगा, चौथी टीम के बीच लड़ाई है ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान में, जिसमें ऑस्ट्रेलिया के भी चांसेस अभी सेवेंटी परसेंट हो चुके हैं, थर्टी परसेंट पे गेम डिपेंड है पाकिस्तान का। अगर ये मैच पाकिस्तान हार गई तो कंफर्म ऑस्ट्रेलिया अंदर है, और ऑस्ट्रेलिया को अंदर करना मैं बिल्कुल नहीं चाहता हूँ, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया अंदर हुई तो फिर सबके लिए थ्रेट है वो। हाँ तो चलो वो तो बात की बात है। हाँ मैं बात करता हूँ फाइनल टीम, तो वो टेलीग्राम पे मिलेगी, ठीक है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जरूर ज्वाइन कर लेना है। ग्रैंड लीग की भी टीम यही आएगी और स्मॉल लीग की आफ्टर टॉस टीम और पिच रिपोर्ट, जो बहुत गंदा, पिच रिपोर्ट में बहुत लोग घलने वाले हैं इस मैच में, क्योंकि सब लोग टीम बनाएंगे स्पिन विकेट पे और स्पिन विकेट ये हो ही नहीं रहा है। अभी आखिरी मैच में भी यही हुआ, सब ने स्पिनर्स को भरा टीम के अंदर और बहुत गंदे सब सब हारे होंगे उस मैच में, कंफर्म है, क्योंकि अनएक्सपेक्टेड मैच में जीतता कौन है भाई? जीतता वही है जो तुक्के लगाता है। एक जेन्युइन फैंटेसी बंदा नहीं जीतेगा अनएक्सपेक्टेड मैच में, ये मैं लिख के दे सकता हूँ, क्योंकि लॉजिक होता है यार हर चीज़ के पीछे। अब इंग्लैंड को विन करवाएंगे तो इंग्लैंड के फेवर में टीम बनाएंगे ना, इंग्लैंड हारेगी तो क्या मैं जीत जाऊंगा? पॉसिबल ही नहीं है, वो वाला सीन है। सो देखिए मैच होगा चेन्नई के अंदर। मेरे अकॉर्डिंग जो भी टीम पहले बॉलिंग करेगी, बॉलिंग करनी चाहिए टीम को, क्योंकि आखिरी मैच आपने देखा ही होगा चेंज करने वाली टीम जीती थी। आखिरी मैच में नौ केवल नौ विकेट गए, केवल नौ, और दोनों इनिंग में पेसर्स ने पाँच और स्पिनर्स ने चार विकेट निकाले। इवन पेसर्स को ज़्यादा विकेट मिले थे। दो सौ सत्तर से दो सौ अस्सी का एक नॉर्मल स्कोर मैं उम्मीद लगा रहा हूँ। उसके अलावा यहाँ पे पेसर्स ओडीआई फॉर्मेट में ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं स्पिनर्स के कंपैरिजन में, लेकिन ये लोग जो पिच रिपोर्ट देते हैं ना वो बड़ा कंफ्यूज कर देते हैं। अभी आप देखते होंगे most of the time Chinnaswamy में, ये चेन्नई के अंदर जब भी मैच होता है ना तो लोग कहते हैं कि स्पिनर्स को हेल्प होगी, स्पिनर्स गेम में आएंगे। ये आखिरी मैच याद होगा पाकिस्तान का अफगानिस्तान से, ये चेन्नई के अंदर ही मैच था। अफगानिस्तान क्या बेहतरीन तरीके से बैटिंग करके जीती थी और लोग कह रहे थे कि ये स्पिन विकेट है, स्पिन विकेट पे ऐसा गेम होता है क्या भाई? हालांकि स्पिन विकेट होता है, लेकिन वही बात है ना कि इतनी भी स्पिन की उम्मीद मत लगाना कि पूरे स्पिनर ही गेम में भर लो। स्पिनर स्पिन विकेट तो होगा, ये तो कंफर्म है, लेकिन आप ये लगा के चलना क्योंकि आखिरी मैच भी यार चिन्नास्वामी में ये लोग हार के आ रहे हैं, तो अब तो इनको पता है कि स्पिनर के साथ तो चलना ही नहीं, हमें तो बस अच्छा स्कोर करना है और डिफेंड करना है सिंपली, ठीक है। और भाई साउथ अफ्रीका जो फॉर्म में है, मुझे नहीं लगता पाकिस्तान जीतेगी, बट स्टिल मुझे अंदर से तो यही फील हो रहा है कि पाकिस्तान जीतनी चाहिए लिटरली। बट अगर डीकॉक का बल्ला चल गया, तो फिर गए ये काम से। लेकिन डीको को दिक्कत होने वाली है क्योंकि पावर प्ले में आने वाले हैं हसन अली और शाहीन। हाँ, लेकिन शाहीन की कुटाई कंफर्म होने होनी चाहिए क्योंकि वो लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर है और वो लेफ्टी है। देखते हैं, आगे बताऊंगा। टोटल यहाँ पे 26 मैच हुए हैं, बैटिंग फर्स्ट 15 मैच जीती है और बॉलिंग फर्स्ट 11। और यहाँ पे फिर भी लेकिन टीम पहले बॉलिंग करनी चाहिए क्योंकि आखिरी मैच में आपने देखा ही होगा अफगानिस्तान जीती थी और बहुत ही बेहतरीन तरीके से चेंज करते हुए जीती थी, ठीक है। और मेरे अकॉर्डिंग 250 से 299 के बीच स्कोर होना चाहिए। हेड टू हेड की बात आती है, साउथ अफ्रीका काफ़ी पीछे है ओडीआई फॉर्मेट में। देखिए सॉरी पाकिस्तान काफ़ी पीछे ओडीआई फॉर्मेट में। आ, पाकिस्तान केवल 30 मैच जीती है और साउथ अफ्रीका इक्यावन मैच जीती है। रिसेंट फॉर्म की बात आती है तो यहाँ पे थोड़ा मैंने उल्टा कर दिया है, चार मैच विन किए साउथ अफ्रीका और एक मैच हारी है, ठीक है। आप इसको इग्नोर करना, मैं वैसे ही बता देता हूँ भाई, कई बार लिखा हुआ है नहीं बोला भी जाता है, ठीक है। चार मैच विन किए, एक मैच हारी, और हारी भाई कैसी थी यार ये, नीदरलैंड से हार गए थे और सबको बीट कर रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया को ले लो, सबको हरा दिया, केवल नीदरलैंड से हारे थे जो बिल्कुल उम्मीद ही नहीं थी। चलो होता है भाई, अपसेट तो देखने को मिलते ही, इंग्लैंड भी तो हारी थी अफगानिस्तान से। पाकिस्तान की बात आती है, स्टार्टिंग के दोनों मैचेस विन किए नीदरलैंड से और श्रीलंका से, उसके बाद इंडिया से ये टीम हारी, ऑस्ट्रेलिया से ये टीम हारी और आखिरी मैच अफगानिस्तान से भी हार के आ रही है। और अगर इस मैच को ये हार जाती है तो फिर भूल जाना पाकिस्तान किसी हालत में नहीं आ सकती है, कंफर्म है, हो जाएगा, कंफर्म हो जाएगा। एक बार के लिए ये मैच जीतेंगे तो चलो थोड़ी वो सांस तो चली हुई है, वो चलेगा, बट अगर ये हार जाते हैं तो फिर कंफर्म हार और ये बाहर, ठीक है। 45-55 का विनिंग रेशियो है, और वो भी इसीलिए कि साउथ अफ्रीका की प्लेयरों की फॉर्म काफ़ी अच्छी है, बैटिंग में भी बॉलिंग में भी। बट मुझे अंदर से ये फील आ रहा है कि पाकिस्तान जीतेगी इस मैच में। बाकी देखते हैं भाई, साउथ अफ्रीका कोलेप्स होनी चाहिए इस मैच में, बाकी और होना भी चाहिए क्योंकि अगर ऑस्ट्रेलिया अंदर आ गई ना तो भाई ऑस्ट्रेलिया बड़े मैचेस को हारती नहीं है, आपको पता ही होगा, और एक बार फिर वर्ल्ड कप ले जाएंगे। पाकिस्तान तो फिर भी बाहर हो जाएगी, बाहर मतलब जीतने के बाद भी इनको तो बाहर आराम से किया जा सकता है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया नहीं होती है। देखिए मेरे अकॉर्डिंग प्लेइंग इलेवन में कोई चेंज होना नहीं चाहिए। हाँ ये है कि वो रिजा हेंड्रिक्स हट जाना चाहिए अब, क्योंकि बुवामा तो इंतजार इस बात का कर रहा था कि रिजा हेंड्रिक्स जल्दी जाए और मैं आऊँ, तो ये वाला सीन होना चाहिए, हेंड्रिक्स आउट होने चाहिए और बुवामा आनी चाहिए, डीको खेले, बस एक ही चेंज होना चाहिए, बाकी कोई चेंज की उम्मीद है नहीं। हाँ ये हो सकता है तबरेज़ शम्सी आ जाए, लेकिन किसकी जगह आएंगे क्योंकि नगीडी हटेंगे नहीं। और हाँ ये है कि यार देखिए एक चीज़ हो सकती है, क्योंकि इनको तो पहले ही पता है हम तो क्वालिफाई है, तो ये एक्सपेरिमेंट के लिए जैसे नगीडी या रबाड़ा को हटा दे, किसी को भी एक को बड़े मेन प्लेयर को, रबाड़ा या कोटजी में से कोई भी हट सकता है या जेनसेन, क्योंकि इनको पहले ही पता है कि हम अंदर हैं, ठीक है। तो अगर ऐसा होता है ना कि ये टीम एक्सपेरिमेंट पे जाती है तो एक इनका मेन पेसर या तो जेनसन या रबाड़ा हटके ये शमसी को ला सकते हैं, क्योंकि ये चेन्नई में आपको पता ही होगा कि स्पिन स्पिन तो लोग करते रहते, तो अगर बुवामा के मन में आई तो फिर वो बंदा थोड़ा सा चेंज कर सकता है। तो ये दो चेंज की पॉसिबिलिटी है, वरना एक तो कंफर्म होना चाहिए बुमावा वाला, ठीक है। De Kock, Bavuma open, Dussen one down, Markram, Heinrich Klaasen जो अच्छी फॉर्म में ना भाई तगड़ी, Miller, Jansen, Gerald Coetzee, Maharaj, Rabada और लुंगी नगीडी। एक्सपेक्टेड लाइन है बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग और ये बेंच के प्लेयर है। लिजार्ड विलियम्स नहीं खेलेगा इस मैच में मोस्ट लाइकली, शमसी आ सकता है, ठीक है। नगीडी जेनसन पावर प्ले में आएंगे और Jansen, Ngidi, Rabada death overs में आएंगे। चलिए अब हम बात करते हैं किस प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है अगेंस्ट पाकिस्तान। पहले हम देखेंगे साउथ अफ्रीका के प्लेयरों का रिकॉर्ड कि भाई साउथ अफ्रीका के कौन से प्लेयर जो पाकिस्तान के अगेंस्ट बहुत अच्छा करते हैं, और वेन्यू का भी देखेंगे, और फिर बाद में देखेंगे सेकंड टीम यानी पाकिस्तान की टीम कि उनकी टीम के कौन से प्लेयर अच्छे हैं अगेंस्ट साउथ अफ्रीका। डिकॉक की बात आती है, डिकॉक की फॉर्म वैसे बहुत ट्रिमेंडियस है, आपको पता ही होगा, बंदा सेंचुरी ठोकता है, या तो जल्दी चला जाएगा वरना सेंचुरी कंफर्म है। ओपन करेगा और आखिरी पांच मैचेस में दो मैच में इनके 80 प्लस का 81 में, लेकिन इनकी फॉर्म भी अच्छी, इनकी अगेंस्ट का रिकॉर्ड भी अच्छा, और वेन्यू पे भी एक मैच है जिसमें 43 है। तो प्लेयर तो देखिए ड्रॉप तो करना ही नहीं है यार, किसी हालत में ड्रॉप नहीं कर सकते हो। और इनके लिए ना most likely Iftikhar Ahmed power play में भी आ सकते हैं, क्योंकि ये लेफ्टी आपको पता ही होगा कि लेफ्टी को out most of the time off break ही करता है अगर वो स्लो विकेट हो जाता है तो। तो इफ्तिखार अहमद इनके लिए पावर प्ले में आ सकते हैं, ये चीज़ ध्यान रख के चलना। इनके साथ बुआमा ओपन करेंगे, बुआमा का रिकॉर्ड ठीक ठाक है, एक मैच में 92 है। डसन की बात आती है, आखिरी मैच में डसन फ्लॉप हो गया था। आखिरी मैच में पता ही होगा कि इनका मैच था बांग्लादेश से, तो उसको लाया गया था, ठीक है, क्या नाम है, आखिरी मैच इनका शायद बांग्लादेश या नीदरलैंड से, नीदरलैंड से था, सॉरी, तो नीदरलैंड से हारे थे। एक मैच था जिसमें डसन आपको पता होगा कि लाया गया था डीकॉक के लिए और डसन आउट हो गया था, शायद वही था, ये वाला ही मैच था नीदरलैंड वाला ही, ठीक है। और फिर मार्करम है, मार्करम तो बहुत अच्छा प्लेयर है यार, मार्करम तो ऐसा प्लेयर है ना जिसको आप कैप्टन भी बना सकते हो। ऐसा कर सकते हो जैसे साउथ अफ्रीका को अगर वन साइडेड विन करवा रहे हो तो कैप्टन मार्करम को कर दो, वीसी डीकॉक को कर दो, या उल्टा कर दो डीकॉक कैप्टन वीसी मार्करम, बहुत दोनों ही बेस्ट है इनके। इवन ये मान के चलिए बुआ, ये चारों बेस्ट टीम तो बहुत अच्छी है भाई, साउथ अफ्रीका बहुत अच्छी टीम है। उसके बाद यहाँ क्लासेन, साउथ अफ्रीका को लिटरली मैं अपनी अगर अपनी बात करूँ ना, मैंने ये तक नहीं सोचा था कि ये क्वालिफाई करेंगे, लेकिन ये तो बड़े अनएक्सपेक्टेड तरीके से आए और बहुत गंदे तरीके से हरा रहे सबको। हेनरी क्लासेन का रिकॉर्ड अगेंस्ट पाकिस्तान बहुत गंदा है, तो ये चीज़ का फ़ायदा आपको हो सकता है। मैं बोलता हूँ ना कि वीडियो देखा करो, वीडियो देखा करो, तो यही तो होता है भाई। अब हेनरी क्लासेन को कोई ड्रॉप नहीं करेगा क्योंकि उसकी फॉर्म अच्छी है, लेकिन अगेंस्ट रिकॉर्ड पाकिस्तान बहुत गंदा रिकॉर्ड है, तो ये इस चीज़ का फ़ायदा आप उठा सकते हो। डेविड मिलर है, डेविड मिलर को स्मॉल लीग में तो क्या ही ले क्योंकि बैटिंग डाउन करता है, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना। जेनसन की बात आती है, ओडीआई का पहला मैच जो है वो इनका होगा अगेंस्ट पाकिस्तान। केशव महाराज जिन्होंने अगेंस्ट एक मैच खेला है और बहुत तगड़ा रिकॉर्ड है, तीन विकेट निकाले हुए। रबाडा का रिकॉर्ड ठीक ठाक ही बोलूंगा मैं, हालांकि हर टीम के अगेंस्ट बहुत अच्छा रिकॉर्ड होता है इनका, लेकिन इसके अगेंस्ट काफ़ी गंदा रिकॉर्ड है, लेकिन प्लस पॉइंट वेन्यू पे इन्होंने तीन विकेट निकाले हुए। नगीडी की बात आती है, अगेंस्ट नगीडी ने चार विकेट लिए तीन मैच में और कोटजी का पहला मैच होगा। अब देखते हैं बेंच के, तो बेंच में शमसी काफ़ी अच्छा प्लेयर है, लेकिन देखते हैं खेलेगा कि नहीं खेलेगा। चलिए स्कोर कार्ड की तरफ चलते हैं। तो आखिरी मैच में आप देखोगे तीन विकेट कोटजी को मिले, दो रबाडा को, दो लिजियर्ड विलियम्स को, दो जेनसन को और एक महाराज को। बैटिंग में देखोगे एक सौ चौहत्तर रन की नहीं खेली थी डीकॉक ने, और ये वाला मैच हमारे लिए बहुत अच्छा गया था। बांग्लादेश से था भाई इनका मैच, ठीक है, नीदरलैंड से नहीं था। तो बांग्लादेश से जो मैच था इनका, इसमें आपको पता होगा कि मैंने इसको वीसी दिया था, मोस्ट ऑफ द यूजर्स का ये कैप्टन भी था, तो मैंने वीसी दिया था, मेरा कैप्टन था शाकिब अल हसन, लेकिन मैं वो जो मैच था बहुत अच्छे तरीके से जीता था। नीदरलैंड से तो ये हारे थे यार, मैं भी क्या बातें कर रहा था अभी स्टार्टिंग में। तो ये जो है ना, ये वाला मैच जो था ना इनका आखिरी मैच बांग्लादेश से, वो हम पता होगा ना भाई, जो जुड़े उनको तो पता ही होगा, बहुत तगड़े तरीके से जीते थे और उसका रीज़न था महमूदुल्लाह, शानदार विनिंग की थी, ठीक है, शायद मैंने नौ लाख पचास हज़ार के समथिंग कुछ विनिंग की थी। उसके बाद ये सेकंड लास्ट मैच का स्कोर कार्ड है। इस मैच में हेनरिक्स ने बहुत अच्छा स्कोर किया था और हेनरिक क्लासेन ने भी। और बॉलिंग की बात आती है, कोटजी तीन, नगीडी दो और जेनसन दो, सबको विकेट मिले थे मतलब ओवरऑल। तीसरे मैच की बात आती है, इस मैच में आप देखोगे नगीडी दो, जेनसन दो, रबाडा दो, कोटजी एक और महाराज दो। और बैटिंग में आप देखोगे ये वाला मैच हारी थी ये टीम और ये था इनका नीदरलैंड से मैच। अब हम बात करते हैं सेकंड टीम पाकिस्तान की। तो टीम तो देखिए काफ़ी अच्छी है, लेकिन कैप्टनसी, इनकी कैप्टनसी बाबर आजम की बहुत ही गंदी। आपने देखा ही होगा कि ट्विटर वगैरह अगर आप चलाते हो तो ट्रेंड कर रहा था कैप्टनसी, कैप्टनसी ट्रेंड कर रही थी, बहुत गंदी कैप्टनसी की इन्होंने पूरे में, पूरे वर्ल्ड कप के मैचेस में, पांचों मैचेस में बहुत बेकार कैप्टनसी। तो देखते हैं कैप्टनसी से भाई बंदे की परफॉर्मेंस पे भी काफ़ी इफेक्ट आया। आपको पता होगा पहले बाबर आजम बहुत तगड़ा था, जैसे कैप्टन बनाया बहुत डाउन हो गया। तो मेरे अकॉर्डिंग तो इससे कैप्टनसी छीन लेनी चाहिए। देखिए ओपन करेंगे अब्दुल्ला शफीक और इमामुल हक, दोनों बेहतरीन प्लेयर। फिर बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, सऊद शकील, इफ्तिकार, शादाब, उसामा हसन, शाहीन आफरीदी, हारिस रऊफ, ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है। और पर्सनली मुझे लगता है कि यार इनको एक चेंज करना चाहिए अबरार अहमद वाला, बहुत अच्छा स्पिन बॉलर है वो, और क्योंकि ये तो वैसे भी लिटिल बिट स्पिनर्स के लिए हेल्प हो, हेल्पफुल है ही, तो उसामा मीर और शादाब खान में से किसी एक को हटाया जाए, और क्योंकि इफ्तिकार तो हट नहीं सकता है, सऊद शकील बैटिंग बैकअप दे देता है, तो इन दोनों में से कोई एक हटेगा। शादाब भी अच्छी बैटिंग बैकअप दे देता है, या तो उसामा मीर को हटाओ या फिर आपको हसन अली को हटाना पड़ेगा, लेकिन हसन अली बट वही है, इनके पास ऑलरेडी इफ्तिकार अहमद है स्पिन के लिए, तो या तो उसामा हटे या शादाब, और उनकी जगह अबरार अहमद को मौका मिले। बहुत अच्छा प्लेयर है, लेकिन वही बात है ना, कैप्टनसी, कैप्टनसी तो बहुत अच्छी चली रही है। तो एक्सपेक्टेड लाइनअप बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग, मेन बॉलर आपको पता ही है एक दो तीन चार पाँच, और इफ्तिकार भी करेगा इस मैच में, स्पेशली डीकॉक के लिए और मिलर के लिए। उसके बाद हम बात करते हैं बेंच की, फ़खर है, जूनियर है, नवाज है और आगा सलमान है। शाहीन आफरीदी, हसन अली, शाहीन आफरीदी हारिस रऊफ डेथ में, और ये देखिए हसन अली पावर प्ले में शाहीन के साथ और डेथ में हारिस। अब्दुल्ला शफीक तो आपको पता ही होगा वर्ल्ड कप से डेब्यू किया है, तो इनका तो पहला ही मैच है, लेकिन इस वेन्यू पे इन्होंने एक मैच खेला है, आखिरी मैच ही, जिसमें अट्ठावन रन का स्कोर। इमामुल हक की बात आती है, आखिरी मैच में सत्रह रन पे आउट हो गया था।
और अगेंस्ट इनका रिकॉर्ड बहुत अच्छा होता है यार, ये बाबर आजम, रबाडा, ये बहुत अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं। इनका रिकॉर्ड भी काफ़ी ठीक ठाक रिकॉर्ड है। बाबर आजम की बात आती है, देखिए कितना शानदार रिकॉर्ड है और हर टीम के अगेंस्ट रिकॉर्ड अच्छा है। जब ये कैप्टन नहीं था ना, बहुत शानदार परफॉर्मेंस था, लेकिन वो प्रेशर आ जाता है कैप्टनसी का, तो भाई बहुत डुल हो गई है इसकी कैप्टनसी में, इसका परफॉर्मेंस बिल्कुल नीचे चला गया है। उसके बाद वेन्यू पे 74, ये वही आखिरी अफगानिस्तान वाला मैच ही है। मोहम्मद रिजवान की बात आती है, बहुत गंदा परफॉर्मेंस है अगेंस्ट इनका साउथ अफ्रीका। सऊद शकील का पहला मैच, इफ्तिकार का भी ओडीआई का पहला मैच होगा, उसामा मीर का भी पहला मैच होगा, इनके पांच प्लेयरों का तो पहला पहला मैच है। शादाब खान ने काफ़ी मैचेस खेले और शादाब खान का रिकॉर्ड काफ़ी ठीक ठाक है। हसन अली की बात आती है, हसन अली का भी रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। हसन अली बहुत पुराना प्लेयर है और इन्होंने बहुत मैचेस खेले अगेंस्ट साउथ अफ्रीका। शाहीन और हारिस की बात आती है, शाहीन का भी रिकॉर्ड अच्छा है और हारिस का और भी अच्छा है। हारिस भी इनका बहुत अच्छा प्लेयर है, लेकिन हालिया दिनों में हारिस भी वही सेम बाबर आजम वाला हाल है। इतनी गंदी पिटाई होती है ना कि लगता ही नहीं कि ये वही हारिस रऊफ है जिसकी बॉलिंग वीबीएल, वीबीएल में अगर आप इनकी बॉलिंग देखोगे ना लाजवाब, लेकिन अभी इनकी बॉलिंग देखोगे तो ये लगेगा कि ये बॉलर है क्या भाई, वो वाला सीन हो रहा है। तो प्लेयर अच्छा है, लास्ट के तीन मैच में अगर आप देखोगे सात विकेट भी ओडीआई की फॉर्मेट के। शाहीन आफरीदी वैसे विकेट टेकर है, क्या ही बात करें। उसके बाद ये बेंच के प्लेयर है जिसमें अबरार अहमद को मैंने मेंशन नहीं किया लेकिन वो बहुत अच्छा प्लेयर है। स्कोर कार्ड की बात आती है, लास्ट के तीन मैच का स्कोर कार्ड दिखा रहा हूँ जो तीनों ये मैच हार के आ रही है। अफगानिस्तान के अगेंस्ट मैच था जिसमें हाईएस्ट स्कोरर बाबर आजम थे और ये भी इनका अच्छा स्कोर हो गया था इफ्तिकार की वजह से, वरना ये स्कोर भी नहीं होता दो सौ अठहत्तर का भी। बैटिंग के अलावा बॉलिंग की बात आती है, सबसे बेकार बॉलिंग थी हारिस की, हालांकि बाद में कमबैक हुआ था अच्छा, मतलब ज़्यादा रन नहीं दिए, लेकिन मेन गेम स्टार्टिंग में छिन गया था इनसे, बहुत बुरा मारा था आखिरी मैच में। उसके अलावा उसामा मीर, मतलब बॉलिंग इतनी कुछ खास रही नहीं लिटरली, इनकी बॉलिंग ही सबसे ज़्यादा इनकी मजबूती और बॉलिंग ही कोलेप्स हो गई, बॉलिंग कोलेप्स हो गई तो टीम कहाँ से मैच जीतेगी। सेम हाल इस मैच में भी था, इस मैच में भी बहुत गंदी बॉलिंग हुई, मतलब आखिरी मोमेंट पे ये ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट मैच था, आखिरी मोमेंट पे हारिस ने अच्छा कमबैक किया था। आ, तो इस मैच में तो बॉलिंग को चलो इतनी कुछ हम बोलेंगे नहीं, लेकिन इस मैच में बैटिंग कोलेप्स हो गई थी तो वही है। और बैटिंग भी अच्छी चल रही थी यहाँ तक, बाबर आजम रिजवान तक तो काफ़ी अच्छा स्कोर चल रहा था, लेकिन फिर बाद में धड़ाधड़ एडम जंपा आया और सबको ले गया, वो वाला सीन हुआ। तो ये टीम इनके पास क्या कॉन्फिडेंस बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, अब कॉन्फिडेंस वाली बात ही नहीं रही। आप देखोगे कि मैच जीतते जीतते हार जाते हैं लोग, ठीक है। तीसरे मैच की बात आती है, इस मैच में बाबर आजम, ये इंडिया के अगेंस्ट मैच था और ये तो हारा ही है, तो मैं लाइव देख के आया था तो ये भी हार गए थे, ठीक है। अब हम बात करते हैं गिव अवे की। देखिए सबसे पहले तो पहला गिव अवे, पहला गिव अवे क्या, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, जिन्होंने एक दो तीन चार पाँच लाइक और कमेंट किए वो बंदे फ्री में जीत चुके हैं दो सौ दो सौ रुपये, यानी कि हज़ार रुपये का गिव अवे तो क्लियर हो गया, ठीक है। और हाँ, मैं गिव अवे कल ऐसा गिव अवे लाऊंगा ना, मज़ा आ जाएगा आपको। कल दो मैच हैं तो शायद एक में ही होगा गिव अवे, मैं बता दूंगा, ठीक है। अभी के लिए ये जो दस हज़ार का गिव अवे है ना, सबसे पहले तो चैनल सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर दो। अब आप बोलोगे गिव अवे क्या है, बताओ जल्दी। गिव अवे ये है कि इस वीडियो में तो कोई गिव अवे है नहीं, वो तो पहले ही हो गया, फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट वाला, first like first comment, second like second comment, मतलब पहले से लेके पांचवा लाइक और पांचवा कमेंट जिसने किया वो दो सौ दो सौ रुपये जीत गए। अब दस हज़ार का गिव अवे जो है ना वो लीग इलेवन पे, और लीग इलेवन पे उनके लिए जो IKMFAMILY से हैं, तो लीग इलेवन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जो लोग डाउनलोड नहीं किया ना डाउनलोड कर लेना। मैं आपको बता देता हूँ, देखिए चलिए सबसे पहले ये तो पता ही होगा आपको, फाइनल टीम टेलीग्राम पे आएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। अगर ज्वाइन नहीं किया ना कर लेना। और हाँ, इन्वेस्टमेंट की बात आती है, ट्राई करना इन्वेस्टमेंट बहुत कम हो, बहुत ही कम, क्योंकि ये ऐसा मैच है। अब देखिए मुझे एक बात बताइए, अगर आप स्मॉल लीग की टीम बनाओगे तो कैप्टनसी किसको दोगे? डिकॉक को, मार्करम को, बाबर आजम को, पहले बॉलिंग आई तो शाहीन भी अच्छा हो ही जाता है, शाहीन आफरीदी को, और देखा जाए तो मार्करम तो ले ही लिया मैंने नाम, हेनरी क्लासेन, मार्को जेनसेन, बहुत मतलब ये मान लो कि इन्वेस्टमेंट या तो ये करना आप हेड टू हेड खेलना। मैं पर्सनली इस मैच में हेड टू हेड कॉन्टेस्ट खेलूंगा। थ्री मेंबर को भी साइड में रख दो, फोर मेंबर को भी साइड में रख दो, केवल हेड टू हेड कॉन्टेस्ट खेलने इस मैच में ध्यान रख के चलना, ना थ्री मेंबर ना फोर मेंबर। पर्सनली मैं हेड टू हेड कॉन्टेस्ट खेलूंगा और मेरा सारा इन्वेस्टमेंट लीग इलेवन पे होगा और मेरी टीम भी लीग इलेवन की आएगी। ड्रीम इलेवन की टीम बनाते बनाते लीग की ओर ख़राब हो जाती है। तो मैं भाई पहले बता देता हूँ, ऐसा ना हो कि आप ड्रीम इलेवन पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हो मेरी टीम से, मैं टीम नहीं दूंगा, मैं केवल और केवल लीग इलेवन पे इन्वेस्ट करूंगा और लीग इलेवन की टीम आएगी। बाद में मत बोलना कि यार भाई आपने तो हरवा दिया, आपने टीम नहीं दी, ये नहीं दी। पहले के लिए इसलिए करता हूँ क्योंकि बाद में लोग आके कमेंट करते कि भाई तूने टीम ही नहीं दी, तो टीम पहले इसलिए चलो बढ़िया है, मैंने बता दिया है। तो मेरी फाइनल टीम तो देखिए टेलीग्राम पे आएगी और मेरा इन्वेस्टमेंट लीग इलेवन पे होगा और जो दस हज़ार का गिव अवे वो भी लीग इलेवन पे। चलिए अब मैं आपको टीम भी दिखा देता हूँ। देखिए सबसे पहले मैं डीको को रिजवान को ले रहा हूँ। हेनरी क्लासेन को अगर आप चाहते हो ना आप बिल्कुल ले सकते हो, लेकिन मैं क्यों नहीं ले रहा हूँ आपको पता होना चाहिए अगर आप वीडियो देख रहे हो तो। बैटिंग में आते, बैटिंग में आने के बाद बाबर आजम एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर, डसन एक इंपॉर्टेंट, अब्दुल्ला शफीक, इमामुल हक को मैं अकॉर्डिंग टू कंडीशन लूंगा। टीम की पहली बॉलिंग आई तो लूंगा, बैटिंग आई तो नहीं लूंगा। ऑलराउंडर सेक्शन में आ जाते हैं तो मार्करम, मार्को जेनसेन, शादाब को देखते खेलेगा नहीं खेलेगा, फिलहाल के लिए टीम में नहीं ले रहा हूँ। बॉलिंग में आ जाइए, बॉलिंग में आने के बाद शाहीन आफरीदी, उसके अलावा हारिस रऊफ, यहीं पे हम देखेंगे रबाडा को। अब देखिए ये तीन बॉलर तो मेरे लगभग मान के चलिए, चाहे बैटिंग आए पाकिस्तान की चाहे साउथ अफ्रीका की, किसी की भी आए, ये तीन होंगे। चौथा ऑप्शन मेरा या तो कोटजी होगा या कोटजी के अलावा मैं लेने वाला हूँ हसन अली को, और हसन अली को मैं तभी लूँगा जब मैं पाकिस्तान को वन साइडेड विन करवाऊंगा। अगर पाकिस्तान को वन साइडेड विन नहीं करवा रहा हूँ तो उस केस में फिर मैं कोटजी के साथ जाऊँगा, क्योंकि कोटजी भाई बहुत शानदार बॉलिंग कर रहा है। तो ये मेरी टीम है। हेनरी क्लासन को जो भी लेना चाहते ले सकते, बाद में ऐसा ना हो कि यार आपने हेनरी क्लासन को ड्रॉप कर दिया। मैं अपनी टीम दे रहा हूँ और मेरा इन्वेस्टमेंट होगा केवल हेड टू हेड में। इन्वेस्टमेंट तो करूँगा मैं, लेकिन हेड टू हेड में करूँगा और लीग इलेवन पे करूँगा। टीम है ये मेरी। और कैप्टन वाइस कैप्टन की बात आती है तो डी कोक को मैं कैप्टनसी दे रहा हूँ और वाइस कैप्टन, देखिए मन तो मेरा बाबर आजम के साथ है, लेकिन स्टिल मैं आपको बता देता हूँ टीम की पहली बॉलिंग पे या तो मैं शाहीन को दे दूंगा या फिर मैं रिजवान को भी दे सकता हूँ। बाबर आजम अनदर ऑप्शन है। अगर मैंने वन साइडेड विन करवाया ना, बाबर आजम मेरे आखिरी मैच में भी कैप्टन थे और बंदे ने वैसा अपने लिए तो अपना काम कर दिया था, चाहे टीम हारे चाहे जीते, हमें वैसे मतलब भी नहीं है, तो अपने लिए तो काम कर दिया था। और क्योंकि पूरा गेम इसके ऊपर डिपेंड है, अगर प्रेशर झेल नहीं पाएगा तो फिलहाल के लिए मेरा कैप्टन डी, ये डीको के वीसी रिजवान है। बाकी अगर मैंने वन साइडेड विन करवाया तो फिर मैं बाबर आजम को कैप्टनसी दे दूंगा, ये ध्यान रख के चलना। और अगर मैंने बाबर आजम को कैप्टनसी दे दी तो फिर थ्री फोर मेंबर मैं बता दूंगा, कॉन्टेस्ट आपको कहाँ खेलने में बता दूंगा। अभी के लिए आप हेड टू हेड कॉन्टेस्ट खेलो, ठीक है। अगर मैं थ्री फोर मेंबर में इन्वेस्ट करूंगा मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। ये मेरी टीम है। लीग इलेवन पे दस हज़ार का गिव अवे रहेगा, ठीक है, IKMFAMILY वालों के लिए। जिसने डाउनलोड नहीं किया डाउनलोड कर लेना। और अब तो जीएसटी फ्री ऐप हो चुका है ये, अब आपको कोई ऐड करने पे कोई अमाउंट देना नहीं है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड कर लेना। गिव अवे भी आपके लिए यहीं पे होगा और मेरा इन्वेस्टमेंट भी यही होगा। अगर आप ड्रीम पे खेल रहे हो आपकी मर्जी है, मैं तो खेलूंगा नहीं और ना मैं टीम दूंगा, ठीक है। क्योंकि यार देखिए ड्रीम पे खेलता हूँ तो फिर वहाँ की अलग टीम बनाओ, यहाँ की अलग टीम बनाओ, फिर वो दिमाग इधर से उधर वो ख़राब हो जाता है कॉम्बिनेशन। तो वो वाला सीन है, एक जगह खेलो, आराम से फोकस करो, विन करो सात और हारो भी सात, सिंपल है। तो मेरी टीम हो गई, चेंजेस जो भी होंगे वो टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में, फटाफट से आ जाओ। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।